स्टूडेंट्स, कल आप लोगों ने टेस्ट दिया, अब आप जाके अपना स्कोर वगैरह सब कुछ देख सकते हैं। आप ये भी समझ सकते हैं, आप अपने, अ, जो भी कोर्स है उसके अंदर आ गए, आपको ऑप्शन होगा कि आप अपना स्कोर देख सकते हैं और हर एक क्वेश्चन का आप एक्चुअली एक्सप्लेनेशन वगैरह भी देख सकते हैं। अपने व्यू स्कोर पे क्लिक किया, उसके बाद व्यू ऑल आंसर्स पे क्लिक करेंगे, फिजिक्स, केमिस्ट्री, Biology, हर एक क्वेश्चन का वीडियो या ऑडियो एक्सप्लेनेशन अवेलेबल है। ठीक है, अब मैं आपको क्या बताना चाहता हूं, आपने कल के एग्जाम से क्या लेसन लर्न किए, what lesson did you learn. ठीक है, पहली चीज, क्या आपकी सीक्वेंस फ्रीज हो रही है? क्या आपकी सीक्वेंस फ्रीज हो रही है? आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, Biology पहले करेंगे या Biology, केमिस्ट्री, फिजिक्स इस तरह से करेंगे? कैसे करेंगे? क्या आपकी सीक्वेंस फ्रीज हो रही है? दूसरी चीज, आप हर एक सब्जेक्ट में कितना टाइम लेंगे? 50 मिनट, 50 मिनट, 70 मिनट या कुछ और? देखिए, है ना, ये चीजें अभी आपको प्रैक्टिस करनी है, अभी आपके दिमाग में ये चीजें सेट हो जानी चाहिए। ठीक है, और ये 50-50 मिनट इसलिए इंपॉर्टेंट है जिससे आपको फिजिक्स में 70 मिनट मिले। आपको जो टाइम प्रेशर फील हो रहा है वो टाइम प्रेशर आपको इस सवाल के ऊपर सोचने के लिए मजबूर करना चाहिए। कितनी बार ओएमआर भरेंगे? एक बार बायो के बाद भरेंगे, एक बार केमिस्ट्री के बाद भरेंगे, एक बार फिजिक्स के बाद भरेंगे और एक बार एक फाइनल रिवीजन करने के बाद भरेंगे। इन चीजों की अभी प्रैक्टिस करनी है। मॉक प्रैक्टिस टेस्ट, इसका मतलब यही है, असली नहीं है, प्रैक्टिस है, मॉक है। असलियत तो NEET के एग्जाम में होगी, उससे पहले ये सारी चीजें अपने दिमाग में फ्रीज कर लिए, कर लेनी है, इनको प्रैक्टिस कर लेना है। ठीक है, दूसरी चीज, रन टू द एंड, क्योंकि आपको 200 क्वेश्चन पढ़ने हैं, 180 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं 180 मिनट में। यह बहुत बड़ा टाइम का खेल भी है। मैं आपको दो ऑप्शन बताना चाहता हूं, मैंने काफी सारे टॉपर से चीज सुनी, आप डिसाइड करिए क्या है। ये टू रन का मतलब क्या है? टू रन का मतलब यह है, आप फर्स्ट रन में नॉन कैलकुलेटिव क्वेश्चंस किए, non calculative questions. Non calculative का मतलब बायो के अंदर मान लीजिए 90 क्वेश्चन, केमिस्ट्री के अंदर मान लीजिए ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक, और फिजिकल के भी 3-4 क्वेश्चन, अ, या 5 क्वेश्चन मान लीजिए, तो आपके मोटे-मोटे करीब 35 क्वेश्चन केमिस्ट्री में हो गए और करीब 5 क्वेश्चन फिजिक्स में हो गए। 90 और 40, 130 क्वेश्चन नॉन कैलकुलेटिव, 130 क्वेश्चन पहले किए और उसके बाद फिर वापस आए और एक और, तो ये काम किया करीब 80 मिनट में, है ना। और फिर वापस आए सेकंड रन, जो हमारे कैलकुलेटिव क्वेश्चन रह गए 50 क्वेश्चन, वो अटेम्प्ट किए 80 मिनट में। ठीक है, ये स्ट्रैटेजी भी आप MOCK TESTS में, अलग-अलग MOCK TESTS में ट्राई करके देखेंगे आपके लिए क्या बेस्ट वर्क करता है, पूरा एक रन या दो रन, नॉन कैलकुलेटिव और कैलकुलेटिव क्वेश्चंस का।
ये किसी और के वीडियो देख के आपको समझ में नहीं आएगा, आपको एक आइडिया मैंने दे दिया, आप खुद ट्राई करके देखिए आपके लिए क्या बेस्ट वर्क करता है। नेट प्रैक्टिस चल रही है, MOCK TESTS चल रहे हैं, प्रैक्टिस टेस्ट चल रहे हैं, ठीक है। तीसरी चीज, आप अपनी मिस्टेक्स कहां पे कैप्चर कर रहे हैं? क्या कोई मिस्टेक नोटबुक बनाई है, नहीं बनाई है? इंपॉर्टेंट है कि ये मिस्टेक वापस नहीं होंगी। MOCK TESTS दिया, आपको पता चल गया ये चीज गड़बड़ है, आपने मेहनत की, हफ्ता दो हफ्ता अपने दिमाग के पीछे बैठाए रखा, हाँ यहाँ पे गलती होती है, फ्री बॉडी डायग्राम बनाता हूँ, इसका डायरेक्शन गलत ले, गलत ले लेता हूँ, या इस वाली भाषा में गड़बड़ करता हूँ, या नॉट या एक्सेप्ट नहीं पढ़ता, वॉट एवर इट इज, वो मिस्टेक्स कैप्चर होनी चाहिए, रिपीट नहीं होनी चाहिए। मैं वापस आपको आके बता देता हूं, मैंने आपको बताया था यदि आप व्यू आंसर पे क्लिक करेंगे, है ना, यदि आप यहां पे आके व्यू स्कोर पे क्लिक करेंगे तो देखिए क्या होगा। आपने जो कल टेस्ट दिया उसका आपको स्कोर पता चल गया, व्यू ऑल आंसर्स पे क्लिक किया और उसके बाद आपको हर एक क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन भी मिल जाएगा। और यहाँ पे आप ये देखिए इस तरह से देख सकते हैं ना, तो हर एक क्वेश्चन का वीडियो एक्सप्लेनेशन भी अवेलेबल है। मैं आपको एक चीज बता देता हूं स्टूडेंट्स, जिस स्टूडेंट की रैंक वन है कल के टेस्ट में, जिस स्टूडेंट की रैंक वन है कल के टेस्ट में, उसने Sample Test भी दिया, ठीक है, और उसका हाईएस्ट स्कोर है इस बार के स्टूडेंट्स में। काफी सारे स्टूडेंट्स, मैंने काफी सारे टॉपर्स को हमारे Sample Test भेजा था, तो जो हाईएस्ट स्कोर है वो तो करीब 293 है आउट ऑफ 360। इस स्टूडेंट का इस बार स्कोर 695 है, पर कल के टेस्ट में जिसका रैंक वन है उसने टेस्ट दिया और उसका स्कोर भी 258 है आउट ऑफ 360। तो हम आपको ऐसी प्रैक्टिस कराने वाले हैं कि आपको हर एक लेवल की तैयारी हो जाए, पर आपको रिस्पॉन्ड करना पड़ेगा, आपको अपने डर से, अपने कंफर्ट जोन से बाहर आना पड़ेगा, क्योंकि जैसे डॉक्टर शर्मा ने बोला ये प्रैक्टिस चल रही है, प्रैक्टिस में गलतियां करना अलाउड है। एटलीस्ट गलती होती है तो पता चलता है कहां पे गड़बड़ है, कहां पे मेहनत करें, उससे अच्छी चीज क्या हो सकती है, बनिस्बत इसके कि आपको लग रहा है पूरे छियानवे चैप्टर्स में मेहनत करनी है। वो जो टेस्ट था बायो वाला, उसका जो प्योर एनसीईआरटी वर्जन है, सिंपल एनसीईआरटी वर्जन के, के क्वेश्चन NEETprep के Telegram Channel पे डाल दिया। Telegram Channel का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, उसका पीडीएफ देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा। वही एनसीईआरटी से निकाल के आपको Sample Test नंबर वन में बायो के अंदर और इसी तरह से फिजिक्स केमिस्ट्री में क्वेश्चन बना के दे दिए थे। ये देखिए, जिसकी रैंक वन है इस बार के टेस्ट में, उसका 258 आउट ऑफ 360 है, और जिसके 695 स्कोर आया था उसका 293 आउट ऑफ 360 है। और इन दोनों लोगों से मैंने बात की और उन्होंने कहा ये पेपर हमें वापस भेजते रहना, दीज आर फैंटास्टिक पेपर्स। तो हम आपको प्रैक्टिस करा रहे हैं, पर आपको कंटिन्यूअसली MOCK TESTS इसी नजरिए से देना है। क्या मैं अपना सीक्वेंस फ्रीज कर रहा हूं, क्या मेरा टाइम मोटा मोटा 50 50 70 के आसपास आ रहा है, कितनी बार ओएमआर भरूंगा, फर्स्ट रन सेकंड रन कर रहा हूं, सिंगल रन में कर रहा हूं, मिस्टेक्स कहां पे कैप्चर कर रहा हूं, और क्या मैं खुद को कंटिन्यूअसली चैलेंज कर रहा हूं अच्छे अच्छे क्वेश्चंस के साथ। तो 2 लेवल Test Series है, प्रैक्टिस करते रहिए और ये जो लेसन लर्न है इनको अप्लाई करिए और make sure next MOCK TEST में इस बार जो गलतियां हुई वो रिपीट नहीं हो। कंफर्म करिए, प्रॉमिस करिए मुझे इस कमेंट सेक्शन में, आप डरेंगे नहीं MOCK TEST से, रेगुलरली लिखते रहेंगे, उनसे जो गलतियां हो रही है उन्हें सीखेंगे और Sample Test दीजिए जाके, भागिए मत, आपको उससे बहुत फायदा होगा। Sample Test कहां पे है? Telegram Channel का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, जाके वहां से दीजिए। ठीक है बच्चों।